नमस्कार दोस्तों पॉल्ट्री इंडिया टीवी में आपका रोज की तरह स्वागत हम ब्रॉलर और रंडे के थोग पाव डेली फ्री में देते हैं और आज बहुत महतुपरुन टिप्स हैं सर्दियों में मुर्गी पालन पार्ट तीन यह टिप्स अगर आप फोलो करते हैं तो इससे पॉल्ट्री फार्म की मॉर्टालिटी जो आपकी मुर्ट्री उदर पॉल्ट्री फार्म में हो रही है वो काफी कम हो जाएगी पार्ट वन और पार्ट तू अगर आपने नहीं सुना तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो सुन ले ही आपके बहुत फायदे का है सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जगे की पॉल्ट्री फार्म पे सर्दियों में जब बर्ड डाले जाते हैं तो पॉल्ट्री किसान अपने पॉल्ट्री फार्म की जो कैपस्टी है मान लिजे कैपस्टी उसकी 2000 स्क्वर फीट है तो 2000 ही बर्ड वो डाल देते हैं इससे वो उनको ऐसा लगता है कि सर्दियों में हम ज़्यादा बर्ड डाल सकते हैं लेकिन ये सर्दियां जब बहुत ज़्यादा होती है तो ये फार्मला काम नहीं करता उस समय अगर आप 80% अपने पॉल्ट्र फार्म की कैपस्टी का चूदे डालते हैं तो इससे आपकी मुर्ट्र फार्म पे कम हो जाती पहले मैं आपको बता दूँ 80% कैसे कुछ लोगों को नहीं समझ में आएगा मालीजे आपका पॉल्ट्र फार्म 200 स्क्वेर फीट है ये उदारन है आपका पॉल्ट्र फार्म बड़ा है या छोटा है तो उससे आप कैल्कुलेट कर ले मालीजे 200 स्क्वेर फीट आपका पॉल्ट्र फार्म है है धूर दूरा कम निकलती है और गर्मी नहीं होती, ठंड़क जदा होती है तो जो बीट है उनकी प्रौल टिवर्णयख एक्सक्रीटा है, वो एक्सक्रीटा ये सक्रीटा लीकर में मिल जाती है और वो सूख चुड़ाई, दस फीट अगर लंबाई है, दस फीट चुड़ाई है, तो ये दस गुना दस सो स्क्वेर फीट होगा, तो चुद इसमे असी डेलेंगे, जो कैल कुशन बताई है, इसको थोड़ा अपनोट कर ले, इससे फाइदा आपको मिलेगा, असाइटीस भी कम आएगा, के चांसिस बढ़ जाते हैं, और गाउट आ गया, फिर वही बल्ट पे एक लोड आ गया, किसी स्ट्रेस का, जब स्ट्रेस आ गया, तो उसके बाद फिर अन्य बेक्रिल और वाइरल डिवीज आने के संभावनाएं बढ़ जाती हैं, तो ये जरूर करें आप, एक जो बड़ ये जरूर करें, इसे भी आपको पॉल्टरी फाम पे मुर्ट उदर काफी कम देखने को मिलेगी, वीडियो के नीचे लाइक, कोमेंट, शेर एट टू प्लेलिस की ओप्शन है, सब्स्राइब कर लेंगे तो, रोज आपको ब्रॉल और और अन्डे के भाव भी आपके मोबा पर नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी, कल फिर आजीर हो जाएंगे पॉल्टरी के ब्रॉल और अन्डे के भाव लेकर बहुत बहुत धन्यवाद